नमस्कार आदाव सुस्टिकाल और मैं हूँ आपके साथ नेना शर्मा और आप देख रहे हैं News 1 इंडिया और आज हम पहुँच गए हैं प्रताबगड और प्रताबगड में हम जानेंगे आदी आवादी की मन की बात आदी आवादी तो अब समझी गए होगे क्योंकि ये special show रोज हम आपके लिए लेकर आते हैं सारे तीन बजोर हम आपको दिखाते है कि देश की जो आदी आवादी है यानिकी महिलाएं महिलाओ के मन की बात क्या है तो प्रताबड़ की महिलाओं के मन की बात जानेंगे इनके क्या मुद्दे है जानेंगे और सरकार से इनकी क्या-क्या मांग है ये भी आज जानने की कोशिश करेंगे प्रयास करेंगे तो चलिए चलते हैं यहाँ पे एक पार्क में हम आ गए हैं यहाँ पे क्या होता है ना महिलाएं अक्सर पार्क में मिल जाती हैं गौसिप करती होई बाते करती होई टहलती होई तो देखते हैं यहाँ पे कितनी महिलाएं हमको मिलती है जो हमें ये बताएंगी कि 2024 के लोकसवा अजुनाब में उनके मन में क्या चल रहा है और क्या मुद्धिले के मद्द जाइंगे। आईए नभीक बताती हूँ म Zus काने इंडिया पर नमस्कार जये जगनाजी जई नमस्कार तो कुछ चर्चा यहां पे आप लोगों की चल रही थी क्या निकाल रही है पौलत दिन में से कुछ नहीं मैं अपना आच्छा जी तो नमस्कार क्या नाम है आपका पिंकी दिया तो पिंकी जी यह बताईए कि प्रिताब गड़ की महिलाओं के मन में क्या चल रहा है 2024 का चुनाब है मद्दान देने आप जाएंगी क्या मुद्दे लेकर जाएंगी मुद्दा हमारा यही है कि हम महिलाओं को जितने भी महिलाएं सब को जागरूप कर रहे हैं कि मुद्दी जी कोड देना है जिन्हों ने हमारी रच्छा किये जिन्होंने हमारे लिए इतनी ओजनाई लाई हैं जो हम सबको आज मान सम्मान सम लोग जी रहे हैं अपने धर्म क और करो हम महीला सूरचित हैं कि वह महाने वाले समय में चाहेंगे हमारी सरकार आए जि तुमाम योजनाओं के बारे में बात कर रही हैं तो क्या लगता है मौझदा सरकार की यह जो योजना है इनका लाब मिल पाया है विल्कुल मिलेगा राव लाब मिलेगा विल्कुल मिल रहा है मिलेगा क्या कहना चार सुर पार हम जब होंगे ही होंगे पच्छ कह रहा है चार सुर पार तो दूर के बाते 200 मार दीजिए वो साधी पार्टी मिल गई है मैट सब्सक्राइब करते हैं कौन नेता है चलिए बोजे से अच्छा काम करते हैं महिलाओं की सुरच्छा की बात करते हैं लुए चैना चाहिए कि हासरत की बेटी जिन्दा जला दी गई उसके लिए मोधी जी एक शब्द नहीं बोले मनिपूर में नंगा नाच हो रहा है नंगा आज तक कभी अपने देश में कोई महिला जो है नंगा करके नचाही नहीं गई है लेकिन इनके राज में हो रहा है बहुत बड़ा लेकिन उन्होंने एक सब्द नहीं बोला तो यह क्या विकास है में तो मनिपूर में मोदी जी ने कुछ भी मेरे खाल से नहीं बोला कोई बात नहीं हुई सरकार मौ róż servicio के बारे में क्या महिलातॐ महिला तो महिला है आने वले समय में किया जाएगा हर चीज का हिसाब भी लिया जाएगा आपको अब पर जोन्हाय को जाता है अपर टूचती है तो एक साथ हुझाया ऐसा नहीं है एईसा नहीं एईसा नहीं है वो करहा रहे हमारे कर रहा हिने हैं आप गलत बोल रहे हैं। नहीं आप गलत बोल रही है आप ले रही हो पान सार चांट से आप भीजिगा रहा है हो बीक भीक मालेंगे वही रासन चाहिए क्या नहीं किया गया था के देखिए कोई भी सड़क खराब हो तो बताइए कोई मने विकास क्यों नहीं हो रहा है आप राम मंदिर का निर्मार गुए इतने मजदूरों को मिला इतनी इतने होटल खूल रहे हैं इतने वहां लोगों को रोजगार मिला आज के लोगो अपरी र कि अगम प्ल करत आशे आप यहां कि प कर तरकार को मनिर जीखंः दिख रहे हैं वासा सथीक है नहीं सब्सक्राइब को चीजए स्वल जबारे हैं कोकल ऊए इतने कीर मु TP बताती हूं एक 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 करके बाद निमंत्रन कहुंचा था निमंत्रन को तरीक़े नहीं आए अच्छा नहीं जाता है यह पूरा हग दिलाने का काम इस सरकार ने शुरू किया कि मोदी सरकार ने शुरू कि पहले कि जो सरकार है तो नहीं रहेगा ना अपने हजबन के साथ मार खाएगा कोई फिर भी रहे तो यह गलत बाद है हिंदो मुस्लिम हिंदो मुस्लिम मंदिर मजिद हिंदो मुस्लिम है क्या आपके पास कुछ नहीं इसके लागा कुछ नहीं चल रहे यहां यह कहते हैं हैं कि मुदी जी ने बहुत कृम कर और महिलाओ ओं कय Ugh दरसे यह भेहन जी ठीब नाराज दिकाई दे रही है क्या कहना चाहिए मुदी में अच्छा काम किया है विकास किया लेकिन अलीम्प्राइ быть लोगों पर ध्यान देना चाहिजिए कि वेकैंशियं की नहीं आतीन तो मेरा मुद्ध ये इंप्लाइमेंट मतलब जिन लोगों को जानकरी का भाव है वहां तक नौकरी तक आपना प्लाइए नहीं कर पाते हैं या बीच के लोग यह सब चीजों में अब बिहार में देखी सिछक भरती आती रहती हर पान साल पर यूपी में ऐसा है कि वेकंसी न पार्टी कोई माफिया नहीं है बलकि हमारी सरकार इतनी साथ चुगरी चल रहे हैं सब कुछ सम्मान दे रही है ठीक है अरे वो का बात है इतना बाद माफिया क्या एक टूप आया आया ना वह चार सो अपने हग के लिए बात करती रह गई खेला महिला उन्हें ने देश का नाम रोशन चलो सी बारें बात कर रहे हैं महिला अपने हग की बात करके रह गई खे क्यों कुछ नहीं बोले इसके बार मुझे ज़यादा नहीं मालूम है लेकिन मैं यह कहूंगी कि मोदी जी हमारे बहुत काम कर रहे हैं और करते रहें यह बात हैं पंच व्लिए यह पर आपेश्टिया प्रावर नहीं कोई ठेंगा दिखा तो यह कोई कंडी कारती है इसी त किसके पास है अपने मन की बाद बताई किया वोट करेंगे चलिए वोट मत बताईए लेकिन आपको क्या लगता है कि मौझद असरकार काम कर रही है महिलाओ के लिए हाँ अच्छा कर रही है क्योंकि वह चुमुखा से हाइब रोड बन गया जो यह एक्सिडेंट होता है वह अ अपने किनारे से सब लोग आते जाते हैं बस यह अच्छा लगता है माईलाओ के सुरक्षा में बदलाद दिखाई देता है और यह बताई है यह योगी जी को पर इतना मुकदमा था उन्होंने अपना मुकदमा खुद वापस लिए मोधी जी को पर दंगे का मुकदमा था उन्होंने अपना मुकदमा वापस लिया यह आतंगवादी नहीं कहलाते यह देश द्रोई नहीं है इनके पर मुकदमा नहीं ना सिर्फ इनको मुसल्मान दिखाई देता जो खड़ी है बहां जी को कि अब बहुत कर रहे हैं लोने अच्छा किया जो कर कोई सरकार नहीं कर पाई उन्होंने क्या अच्छा कर रहे हैं लेकिन कहीं बस 280 में यह सर अच्छा तो बहुत हैं तो नहीं हो पाता है वैसे इतना देश चला रहे हैं तो कुछ तो देखा सब्सक्राइब अखलेश का शासन अपने में था उसमें तमाम अच्छाईयां में थी लेकिन जो सबसे बड़ी बुराई थी गुंडा गर्दी गुंडा राज किसी की जान सुरक्षित नहीं कब किस दुकान में घुसके कौन गोली मारेगा किसको है ना कब किसके साथ सड़क पर हम निकले हैं तो हमारे आप के साथ एक स्वाई जेट के साथ किसी के भी साथ कौन सी दुरगटना हो जाएगी इसकी कोई कब क्या होगी गारंटी नहीं लेकिन इस समय वही गुंडे वही जो उस समय इतना आतंक के परियाय बने हुए थे आज वही गुंडे पता नहीं किस बिल में घुस सकते हैं अपने लक्ष तक हम पहुंच सकते हैं पहला अंतर तो यही है और जो है पहले आज भी वहराल कुछ डाक्टर से मनमानी करते हैं लेकिन फिर भी ओपीडी टाइम से खुल रही है मरीजों का जो है कुछ है उनका प्रशासन का रुदबा पहले यह था कि कौन से जो है हमारी जो है परचे लिख रहे हैं हमारा सब कुछ कर रहे हैं अच्छी अल्टा साउंड हो रहा है फ्री में एक्सरे हो रहा है प्रशासन विभाग है पुलिस प्रशासन विभाग है वहां हम पहुंच जा रहे हैं हमारी सुनवाई हो रहे उस समय भी लेकिन उसमें पहले जो सरकार्टी और अब जो सरकार्ती एक बात में आपसे पूछती हूँ जैसे कि मौजुदा सरकार में महिलाओं के लिए तमाम योजना है मात्रवन्न ने योजना समझ लीजिए उजला योजना समझ ली तमाम योजना है जो अभी हम गिनने बैटेंगे तो लगबग 9-10-15 योजना महिलाओं के लिए आ जाएंग कि यह का रही है कि कशमीर में देखिए लोग चल नहीं पाते थे इंसे पूछिए कस्मीर में चुनाहिएं दूआथ क्यों नहीं कस्मीर में दो सीटों से क्यों नहीं लड़ रही है आपको यहीं नहीं पता है अपने मन की बात बता है क्या आपको क्या लगता है देखिए मेरा क्या चाहती है सब अच्छा ही है अपनी जिन्देगी अपनी मरजी सब का अपना अपना आप क्या चाहती है बस अच्छा है सुरच्छी तरह सुरच्छा होना चाहिए ज़्यादा सरकार ने महिलाओं के सुरक्षा पर काम किया है महिलाएं क्या चाहती थी वो इस सरकार से उने मिला है फिरहाल तो मैं इसके बारें ज़्यादा कुछ नहीं जानती हूँ मैं बहुत कम तोसल में रहती हूँ इस वज़ा से मुझे जहां तक है कि सुरक्षा में तो आपने बदलार देखा ही होगा यह चीजे बहुत अच्छा है यह सही है कि सुरक्षा है बच्चियों के लिए पढ़ाई आगे बढ़ रही है कि इसके लिए विवस्त है कर रहे हैं सरकार जी और भी सब ठीक ही है महंगाई थोड़ा जादा हो रही है जो हम आम आदमियों के लिए जादा दिक्कत हो रही है और तो सब बेश्ट है एक और महिला हमारे साथ जुड़ गई है नाम क्या है आपका पुश्पा तो पुश्पा जी ये बताईए कि प्रताब गड़ के क्या मुद्दे हैं क्या हमारी प्रताब गड़न जो रिक्वाइर मेंट है वह हम चाहते हैसे हम लेडी कहिं कठा होना चाहते कुछ करना चाहते तो ऐसा कोई बैठने वाली जगह नहीं है सिवाए एक बेला देवी मंदिर की जगह के अलावा तो वह चीज चाहते हैं अधे हमारे या जैसे गरमी छ है यह सई दुद्जान पार्क में कंपनी गार्डन में वह भी बंद है तो चाहते हैं बच्चों को यह चीज चाहिए और वह छोटी उमर से सीखेंगे जिसकी सुवीधा नहीं मिलती है और स्विमिंग आना सब के लिए बहुत जरूरी कभी कोई बात हो तो कम सकाम आधा घंटा अदमी अपना स्ट्रेगल कर ले तो वह हम अपने बच्चों के लिए बहुत जरूरी है वह हम आज से नहीं साल से चार रहे हैं अपर नया निर्मार नहीं थी इस समय सरकार अरे दस सार थी तो तस सार में सब्सक्राइब करने में टाइम लगता है मैडम क्यों कच्छा नहीं साफ कर रहा है दोनों मीटिंग जालू लग रही है चोको में कैसे आपने बोला अपने गलत बाद बोल दी गलत पॉइंट फकर दिना वह नाला किससे मेरा ही हुआ घर का यह कुछ कमी होगी कुछ फसा होगा तो फसा ता मैंने इनको सरकार आप चोटे कैसी बात नदम कर रही है अब सरकार आप घर कर के नालिया देके तुझे कर रही पाएगे कि तूस्टा क्यों कर रही थी शिकायत क्यों कर रही थी जरूरी नहीं कि सरकार घर जाकर सफाई करें हम अपनी घर की सफाई करें हमें करनी पड़ेगी हम लेंगे ता आपको अपने घर से बिल्कुल करनी चाहिए घर से आप अपने महले से कीजिए हम ही लोग है जो कचला सब्सक्राइब पर फेकते हैं उसके पाद फैलतार हमी शिकायत करते हैं करनी से भेट देते हैं तभी तो कचण अपने लेगा मेरी कमी है तो और मिला जी यहां पर बात यह चल रही है कि मौजुदा जो सरकार है उससे आप कितना खुशार महिलाओं की समस्या जो है महिलाओं के जो मुद्दे है वो क्या है कुछ नहीं खुश एए तीनम रहते हैं एक है कलो नहीं मिला है नरासन काड कुछ नहीं मिला हैं हम लोग कुछ निकल के आए इतने योजना महिलाओं के लिए सरकार दे रही है उन्हीं उजनाओ का लाव आपको नहीं मिला है कुछ नहीं अपने अपलाई किया था और आप चक्कर लगा रही है जब से लोगों से साल बार होगा ने काम करते करते लेकिन इनको नहीं मिला है हमारी सरकार ने 4 करोड लोगों को मकान घर दिया है और आने वाले समय में 3 करोड का और भी टार्गेट करोड को दिया जा रहा है अपकी आने वाले समय में आपको यह चले आप देख लिया है इसे तप रहे हैं लड़का बच्चा इसे लएक कुछ भी नहीं मिला है करी किसमत है और दाम क्या कहना चाहती है जड़ निए करोड़ का देख ज़त ही यह क्यों चाहती है एंग क्यों वज्जा बटाइए और के योजना का लाब मिला है कभी यह- कि अपने महिलाएं है आप एक बार पूछ लीजे को सरकार चाहती है आपको पत्तव जागा सब मोदी जी को चाहते हैं अब जो आपको लगेगा कि आपको जिससे हम कुछ नहीं मिल रहा है जो उनकी अप्तम कारी बिदी बच जो नहीं है आपकी लोग हो जाएं नमशकार पूज़ा शिर्वास्तर जी आप बताईए क्या है आपके मुद्दे महिला है ठीक है और महिलाओं के लिए सरकार ने बोला है बड़े-बड़े दावे किया है महिलाओ के लिए बहुत सरी उजना है निकाली है महिलाओ को लाव मिल रहा है उजना का और आपादी आबादी आपादी नापी नापी जीजिसकी जो कर रहे है वो भी ठीक है बस महेंगाई हम लोग के लिए बहुत ज्यादा हो गई है का मुद्दा है महंगाई बहुत ज्यादा है इसके वज़े से सब लोग पर्शान है नहीं तो पहले ठीक ठाक था सब कुछ महेंगाई के अलावा महीला सुरक्षा वो सब ओके हैं कि अवल महेंगाई है तो हर चीज से महेंगा भी हुआ है तो तंखा भी बड़ी है यह बात नहीं है दोनों चीज़े हैं समझ नहीं पा रहा है ना में बात है बस ठीक है एक तरफ अगर हम देखते महेंगाई जादा अगर एक तरफ देखेंगा तुसमें ज्यादा लगेगा हमको आदमिये दूर चे बात करिए अरी बाब रे चू के बात ना करिए जबहुत मांगना होता तो हाँ जोड़ती है त प्रताबगर की महिलाओं के मन की बात हमने आपको प्रताबगर की महिलाओं की मन की बात से रूबरू कराया यहां की जो महिला है उन्होंने अपने मन की बात न्यूस्वन इंडिया के साथ करी है और सारी महिलाओं का अलग अलग देखिये मत है कुछ महिलाएं कहती हैं कि मोदी जी की सरकार के आने के बाद उनको काफी योजनाओं का लाव मिला है वही कुछ महिलाएं ये भी कहती हैं कि उनके जो घारें अभी तक तीन के हैं और बिरोजगारी यहाँ पे एक बड़ा मुद्दा है तो यह अलग अलग तरीके के यहाँ पे हमको मन मताब महिलाओं के पता चले है